हेलो गाइस, कैसे हो आप सब लोग? ठीक है, आज हम अपना नया टॉपिक स्टार्ट करते हैं। नया तो क्या है, ये उसी सॉल्युबिलिटी का पार्ट है। तो आज हमारा जो टॉपिक है वो है हमारा Raul's Law. ठीक है, Raul's Law जनरली बताता है हमारा Vapour Pressure के बारे में कि हमारा Vapour Pressure कैसे अफेक्ट करता है, प्योर Vapour Pressure क्या होता है, ये हमने सब आपको प्री चलो Raul's Law पढ़ने से पहले थोड़ा सा आपको अगर Vapour Pressure नहीं पता तो हम थोड़ा हल्का फुल्का रिवीजन करते हैं, और अच्छे से आपको पढ़ना है तो आप मेरी प्रीवियस वीडियो भी देख सकते हैं। ठीक है ना। तो अब हम पढ़ते हैं, थोड़ा सा रिवीजन करते हैं थोड़ा, ठीक है, कि हमने पढ़ा था कि भैया Vapour Pressure क्या होता है। हमारा Vapour Pressure हमने बताया था कि आपके पास एक ओपन कंटेनर होता है, एक क्लोज कंटेनर होता है। ओपन कंटेनर में वेपर एस्केप हो जाती हैं, जिसकी वजह से हमारा Vapour Pressure नहीं बनता, मगर क्लोज कंटेनर में वेपर एस्केप नहीं हो पाती। जो वेपर बनाते हैं, ठीक है, वो तो क्या होता है, वेपर बनता है वो कंटेनर के ही अंदर रहता है। मगर क्या होता है, Vapour Pressure कब जनरेट होता है कि जब हमारे जितने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल लिक्विड के वेपर में जा रहे होंगे उतने ही हमारे लिक्विड के मॉलिक्यूल, वेपर के मॉलिक्यूल कंडेंस होकर लिक्विड में आ रहे होंगे। ठीक है ना। तो एक इक्विलिब्रियम, एक डायनेमिक इक्विलिब्रियम जनरेट होता है। इस टाइम पे, इस इक्विलिब्रियम पे जो वेपर इस सरफेस के ऊपर क्या लगा रही है, प्रेशर लगा रही, प्रेशर लगा रही है, उसी को बोला जाता है Vapour Pressure. ठीक है। अगर अब दूसरी बात एक और थी कि जब कंपाउंड हमारा एक ही टाइप का कंपाउंड हो, मान लो यहाँ सिर्फ एक कंपाउंड है ए, ठीक है, तो इस टाइम पे जो Vapour Pressure होगा वो प्योर Vapour Pressure होगा किसका, ऑफ कंपाउंड ए, और उसको डिनोट किया जाता है पी नॉट से। ठीक है, पी नॉट ए अगर ए है, अगर बी है तो बी। वैसे ये फैक्टर हमने पढ़े थे कि Vapour Pressure depend किस पे करता है, हमने पढ़ा कि साइज ऑफ कंटेनर पे डिपेंड नहीं करता। ठीक है, हमारा डिपेंड करता है नेचर ऑफ the substance. हमने एग्जांपल बताया था वाटर इथेनॉल में कैसे करता है। दूसरा हम आगे चले कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है टेम्परेचर के, जैसे जैसे टेम्परेचर इंक्रीज होगा वैसे ही हमारा Vapour Pressure भी इंक्रीज होगा, क्योंकि टेम्परेचर इंक्रीज करने पे वेपर ज़्यादा बनेंगे और ज़्यादा प्रेशर हमारा इंक्रीज होने वाला है। फिर हमने बताया कि कैसे हमारा पार्शियल Vapour Pressure क्या होता है। ठीक है, कि एक पार्शियल Vapour Pressure कहाँ देखा जाता है, सॉल्यूशन में देखा जाता है, जहाँ सिर्फ एक कंपोनेंट नहीं होते, दो कंपोनेंट होते हैं, ए और बी। जनरली हम बाइनरी सॉल्यूशन की हम बात करते हैं। ठीक है ना। यहाँ क्यों, कैसे ये पार्शियल Vapour Pressure क्या होता है, क्योंकि यहाँ पे अब पहले इस, इसमें सिर्फ एक ही कंपाउंड के कंपोनेंट के मॉलिक्यूल से, मगर यहाँ क्या हो गया, अब इसके उतने कंपोनेंट पूरे कंपाउंड, अब बी के भी कंपोनेंट इसमें आ चुके हैं, तो ये अपना कंप्लीट प्योर Vapour Pressure जो है लगा नहीं पाता, इसलिए उसे पार्शियल Vapour Pressure कहा जाता है। और इस सॉल्यूशन का अगर आपको टोटल प्रेशर, Vapour Pressure देखना है तो हमको ए और बी दोनों का ही Vapour Pressure को क्या करना पड़ेगा, ऐड करना पड़ेगा। ठीक है, तो यही बताता है हमें Raul's Law. तो आ जाओ, आज हमें नेक्स्ट टॉपिक है जो कि Raul's Law. ठीक है, what is Raoult's law? Raoult's law एक Raoult's Law भी एक हेनरीज लॉ के ही तरह है, मगर हेनरीज लॉ क्या कहता है, हेनरीज लॉ सॉल्युबिलिटी बताता है गैस की, ठीक है ना। ये क्या बताता है कि कंपोनेंट के वेपर जो है वो किस तरह से प्रेशर क्रिएट करते हैं। मगर हेनरीज लॉ, हेनरीज लॉ आप कंफ्यूज मत करना, हेनरीज लॉ बताता है कि सॉल्युबिलिटी, जो गैस की सॉल्युबिलिटी है वो किस पे डिपेंड करती है। मगर यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ वेपर बन रहे हैं उसी कंपोनेंट के जो लिक्विड फॉर्म में है, ठीक है। तो दोनों के दोनों थोड़ा सा अलग हैं, थोड़ा थोड़ा सिमिलर भी हैं, ठीक है। तो देखो आप Raul's Law हम पढ़ते हैं। Raul's Law क्या है, Raoult's Law states that a solvent par solvent's partial vapour pressure, ठीक है, क्या है, पार्शियल Vapour Pressure, इसको याद रखना कि जो सॉल्वेंट का पार्शियल Vapour Pressure है किसी भी सॉल्यूशन में, ठीक है, is equal और identical to the vapour pressure of the solvent. वो किसके इक्वल, प्योर सॉल्वेंट के जो Vapour Pressure होता है उसके इक्वल कब होता है, जब हम उसके प्योर सॉल्वेंट को, ठीक है, जो पार्शियल Vapour Pressure, ठीक से सुनो, ठीक है, जो पार्शियल Vapour Pressure होता है, ठीक है, वो किसके इक्वल होता है, ठीक है। हमने अब ये प्रीवियस में पढ़ा कि ये पार्शियल Vapour Pressure कब आता है, जब सॉल्यूशन मिक्स, मिक्स होते हैं, दो प्योर कंपोनेंट आपस में मिक्स होते हैं, तब इनका जो Vapour Pressure है वो पार्शियल Vapour Pressure माना जाता है, प्योर नहीं माना जाता। प्योर कब माना जाता है, जब ये अकेला होगा इसमें, ठीक है, सिंगल कंपोनेंट होगा। तो वो कहता है कि जो पार्शियल Vapour Pressure है, अगर आपको पार्शियल Vapour Pressure क्या है जो पी ए, ठीक है, ये पार्शियल Vapour Pressure है, इसको अगर आपने देखना है कि पी ए कितना पार्शियल Vapour Pressure लगा रहा है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको उसका प्योर सॉल्वेंट का जो हमने पहले एक्सपेरिमेंटली निकाला होगा, प्योर सॉल्वेंट का जो Vapour Pressure है उसको देखना होगा और उसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा उसके मोल फ्रैक्शन से, ठीक है। मोल फ्रैक्शन मतलब एक्स ए, ठीक है, मोल फ्रैक्शन क्या हमारा एक्स ए, अगर बी का मोल फ्रैक्शन है तो एक्स बी सिंपल, ठीक है, सी है तो एक्स सी सिंपल है, ठीक है। तो वो ये कह रहा है कि Raoult's Law states that the solvent's partial vapour pressure in a solution और mixture is equal और identical to the vapour pressure of pure solvent, ये देखो pure solvent P naught and multiplied by its mole fraction in the solution, जो कि क्या है एक्स सॉल्वेंट। अगर आप इसको ए बोलो तो ए बोलो, सॉल्यूट भी हो सकता है सॉल्वेंट भी हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं उसमें, ठीक है ना। अगर हमारे पास सिर्फ एक कंपोनेंट है और उसका पार्शियल Vapour Pressure आपको निकालना है, तो हम क्या करेंगे, हम उसका मोल फ्रैक्शन देखेंगे, ठीक है, और उसको मल्टीप्लाई करेंगे उसके प्योर Vapour Pressure से, ठीक है। प्योर Vapour Pressure क्या होता है ये मैंने आपको अभी इससे पहले बताया, ठीक है। वेयर पी सॉल्यूशन क्या है, vapour pressure of the solution, and X solvent मतलब ये क्या है, mole fraction of the solvent, ठीक है। पी नॉट क्या है, vapour pressure of the pure solvent, ये हमने प्रीवियस अभी थोड़ी देर पहले आपको रिवीजन में भी बता दिया, ठीक है। We will further understand the principle behind the law by looking at the example below. अब हम क्या करते हैं, एग्जाम्पल लेते हैं और इसको अच्छे से इसका एक डेरिवेशन करके भी देखते हैं, ठीक है ना। तो नेक्स्ट स्लाइड में आ जाते हैं।
ये देखो भैया, ये है हमारा Raul's Law और इसका ग्राफ भी है, इसको भी मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पे क्या करा गया है, in a solution both solute A और सॉल्वेंट बी, हमारा सॉल्यूट क्या है ए और सॉल्वेंट हमारा बी है, ठीक है, और आर वोलेटाइल, दोनों के दोनों वोलेटाइल है। अगर नॉन वोलेटाइल होंगे तो दोनों इनमें से एक ही का एक वेपर बनने वाले हैं, आपको पता है। इसलिए हमने जनरली दो ऐसे सॉल्यूट सॉल्वेंट लिए हैं, ऐसे कंपाउंड लिए हैं जो क्या है वोलेटाइल है, मतलब दोनों ही वेपर क्रिएट कर सकते हैं, जनरेट कर सकते हैं, ठीक है। Then according to Raoult's, Raoult's law के हिसाब से आपका जो टोटल Vapour Pressure, पहले तो आपको पता होना चाहिए क्या होता है, हमने इससे पहले पढ़ा है प्रीवियस क्लास में कि टोटल Vapour Pressure क्या होता है, पार्शियल पे पी ए क्या है, पार्शियल Vapour Pressure, P A क्या है, partial Vapour Pressure, P naught क्या है, pure Vapour Pressure of a component, ठीक है। पी नॉट क्या है, pure Vapour Pressure of a component, P A क्या है हमारा पार्शियल Vapour Pressure, याद रखना भाई, ठीक है। तो टोटल Vapour Pressure जो निकालना है वो कैसे निकाला जाता है, total pressure total partial pressure किया जाता है। अगर आपको किसी सॉल्यूशन का प्रेशर निकालना है तो हमने पढ़ा है कि हमें क्या करना पड़ता है, टोटल पार्शियल प्रेशर निकालना पड़ता है जितने भी कंपोनेंट उसमें है, ठीक है, उस सॉल्यूशन। हम बाइनरी ले रहे हैं तो इसमें सिर्फ दो कंपोनेंट होंगे, तो हमने कहा इसका टोटल प्रेशर क्या हो जाएगा, तो, um, partial pressure of A and partial pressure of B, ठीक है ना। Where P A and P B are partial Vapour Pressure, याद रखना पी ए क्या है, पार्शियल Vapour Pressure. दूसरा आपको पता है जो मोल फ्रैक्शन, हाँ जो पार्शियल Vapour Pressure होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है मोल फ्रैक्शन के, ठीक है ना। पी भी ऐसे ही सेम सॉल्व जो सॉल्वेंट है बी, उसका भी जो mole, vapour partial Vapour Pressure होगा डिपेंड करेगा किसके, mole fraction of the B के, ठीक है। अब P A partial Vapour Pressure, Raoult's Law ने कहा जो पार्शियल Vapour Pressure है वो किस पे डिपेंड करता है भैया, हमारा सॉल्वेंट के प्योर, अ, Vapour Pressure कितना है और उसको मल्टीप्लाई जब किया जाता है मोल फ्रैक्शन से, ठीक है ना, उसी के मोल फ्रैक्शन जब उसको मल्टीप्लाई किया जाएगा तो हमें पता चलेगा इसका पार्शियल Vapour Pressure कितना है, ठीक है ना। तब हम टोटल Vapour Pressure निकाल सकते हैं किसी भी सॉल्यूशन का, ठीक है। तो सिंपल है, अब आपको समझ में आ गया I hope, ठीक है, कि जो पी ए है ये हमने Raul's Law को फॉर्मूले से निकाला है, P naught A into mole fraction of A. वैसे ही पी बी का जो पार्शियल Vapour Pressure आपको निकालना है तो क्या, क्या करोगे आप, मल्टीप्लाई करोगे प्योर, उसका प्योर Vapour Pressure से और किससे किसको करोगे, mole fraction of the B, तो आपको मिलेगा पी टोटल। अब इसी वैल्यू को इस टोटल इस इन दोनों की वैल्यू को, ये जो दो वैल्यू हैं इनको यहाँ पुट करो तो आपको मिलेगा P total equals to P naught A. P naught क्या है, पार्शियल Vapour Pressure, ठीक है। ये कहाँ से आया, यहाँ से आया, कहाँ से आया भैया, यहाँ से आया, ठीक है। तो हमने कहा कि P naught A X A plus P naught A B, यहाँ पे बी होना चाहिए था, सॉरी, ठीक है ना, B P naught B X B, ठीक है, ये कहाँ से आया, यहाँ से आया। ये हमने ये इक्वेशन कहाँ से आई, ये पहले से इक्वेशन हमारे पास है, ठीक है, डाल्टन्स ने भी दी थी ये इक्वेशन। तो ये इक्वेशन हो गई हमारी फर्स्ट, ठीक है ना। Where P naught is pure vapour pressure, X is mole fraction, X क्या है मोल फ्रैक्शन, पी नॉट क्या है pure vapour pressure, P A क्या है पार्शियल Vapour Pressure. अगर पी नॉट कहीं दिखे तो वो pure vapour pressure of that component, ठीक है। तो अब इस इक्वेशन में आपको पता है सिंस, इसको अगर हम और अच्छे से, हम्म, एक और फॉर्मूला से बनाना चाहें तो since total mole fraction is equals to one, हमेशा मैंने आपको पहले ही बताया है प्रीवियस क्लास में कि जो टोटल मोल फ्रैक्शन होता है एक्स ए और एक्स बी हमेशा किसके इक्वल होता है, वन के इक्वल होता है। अब यहाँ से अगर आप एक्स ए की वैल्यू निकालना चाहें तो क्या होगा, आपको मिलेगा X A equals to one minus X B. इसको सिंपली एक्स बी को वन की तरफ ले जाओ, साइड ले जाओ, तो आपको एक्स ए की वैल्यू यहाँ से मिलने वाली है, ठीक है। तो आपको पता चल गया एक्स ए किसके इक्वल है भैया, एक्स ए जो है वन माइनस एक्स बी के इक्वल है। अब इसी इक्वेशन, इस वैल्यू को एक्स ए की जो वैल्यू है इसको आप पुट करो कौन सी इक्वेशन में, इक्वेशन फर्स्ट में। किसमें पुट करोगे, इक्वेशन फर्स्ट में। तो आपको मिलेगा put the value of X A in equation one. तो पी टोटल जो है किसके इक्वल आ जाएगा, आपने कहा पी नॉट ए और एक्स ए की जगह हमने क्या रख दिया यहाँ पे, एक्स ए की वैल्यू जो हमने अभी निकाली है वो जो की है वन माइनस एक्स बी, जो कहाँ से आई, यहाँ से आई, ठीक है ना। अब आपने कहा plus P naught B X B, simple, बाकी सब वैसा ही है। अब इसको थोड़ा सा और सॉल्व करो, आप पी ए नॉट को मल्टीप्लाई करोगे, सॉल्व करोगे तो आपको मेन इक्वेशन जो है वो मिलने वाली है पी टोटल, वो क्या हो जाएगी, एक इक्वेशन और है टोटल प्रेशर निकालने की, वो क्या है P naught A plus P naught B minus P naught A X B. अब इस इक्वेशन से आपको मोल फ्रैक्शन पता चल, चल सकता है किसका, ए कंपोनेंट का भी, ठीक है ना। हाँ, तो ये सिंपल है और पी टोटल आप यहाँ से भी निकाल सकते हो। चलो अब इस इक्वेशन से कैसे एक एक क्वेश्चन आ सकता है, कभी एक नंबर में, दो नंबर में, ये नेक्स्ट स्लाइड में हम देखने की कोशिश करते हैं। चलो उससे पहले हाँ एक ग्राफ के बारे में थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। ये ग्राफ क्या है, आपके पास एक तरफ लिखा है एक्स ए, दूसरी तरफ लिखा है X A equals to zero. अगर हम इस तरफ साइड से देखें, ठीक है ना, चलो इस साइड की बात करते हैं, इस एरिया की, इस एरिया की बात करते हैं। यहाँ पे देखो आपके पास जो मोल फ्रैक्शन है एक्स ए वो क्या है, वन है। एक्स बी की जो मोल फ्रैक्शन है, नंबर ऑफ मोल्स जो है, जब उसके मॉलिक्यूल है वो क्या है, जीरो। अब यहाँ पे सिर्फ एक्स ए के ही मॉलिक्यूल है, एक ही कंपोनेंट के, तो प्रेशर भी क्या होगा, सिर्फ एक ही कंपोनेंट का, जो कि क्या होगा, प्योर प्रेशर होगा ए का, ठीक है ना। तो अब वो उसकी वैल्यू क्या है, वो इतनी ऊपर है, मतलब ये डिपेंड करती है हाइट की कितने वेपर वो क्रिएट कर रहा है, ठीक है, या फिर कितना प्रेशर वो लगा रहा है। जितना ज़्यादा प्रेशर इसकी वैल्यू उतनी ज़्यादा ऊपर जाने वाली है, ठीक है। अगर इसकी वैल्यू क्यों नीचे है, क्योंकि इसके कंपैरिजन में इसका जो Vapour Pressure है वो कम हो रहा होगा, ठीक है। अगर ए बी का कंपोनेंट के जो Vapour Pressure है वो ज़्यादा है तो ये ऊपर जा सकता है, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, ये नीचे आ सकता है, ठीक है। जिसका भी प्रेशर ज़्यादा होगा, Vapour Pressure ज़्यादा होगा, वो हमारा क्या होगा, ऊपर होगा, बाकी उसका क्या होगा, नीचे होगा, जिसका नीचे होगा, ठीक है ना। अब देखो अगर आपके पास क्या है, उसमें यहाँ पे अगर एक्स ए की बात करते हैं तो क्या होगा, आप क्या कर रहे हो, जैसे जैसे आप नंबर ऑफ मोल्स किसके बढ़ा रहे हो, हाँ इस तरफ जाओगे, इस साइड आप जाओगे अगर, ठीक है, यहाँ से इस साइड जाने वाले हो अगर आप राइट साइड की तरफ, तो आपको दिखेगा कि ये जो ग्राफ है, ठीक है, मोल फ्रैक्शन का जो ग्राफ है वो इंक्रीज हो रहा है और साथ साथ में प्रेशर भी हमारा इंक्रीज हो रहा है। क्यों? क्योंकि इस side number mole fraction A का बढ़ रहा है, क्योंकि और ए का क्या हो रहा है, जीरो हो रहा है, और बी का क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, है ना। वैसे और जो प्रेशर है, देखो ए का जो प्रेशर है वो क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, ये देखो, ठीक है, क्योंकि नंबर ऑफ मोल्स क्या हो रहे हैं, ए के डिक्रीज हो रहे हैं जीरो तक। अब जैसे ही वो जीरो आ जाएगा तो प्रेशर भी क्या हो जाएगा इसका, जीरो हो जाएगा। आया समझ में? सेम केस इधर की साइड से अगर आप देखो, सेम केस बी के साथ भी हो रहा है, यहाँ पे सिर्फ ए बी के कंपोनेंट ए के जीरो है, तो यहाँ सिर्फ किसका किसका Vapour Pressure होगा, बी का, प्योर बी का कंपोनेंट Vapour Pressure होगा। तो जैसे ही वो क्या होगा, इसका Vapour Pressure यहाँ तक था, ठीक है, मगर इसका Vapour Pressure जो था बी के कंपेरिजन, पी के ए के कंपैरिजन में कम था, ठीक है, तो इसका इसकी जो वैल्यू है, जो उसकी हाइट है थोड़ी सी कम है, ठीक है ना। तो इसका मतलब ये है अगर बी का ज़्यादा होता तो इसकी हाइट ज़्यादा हो जाती है, ठीक है, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अब यहाँ देखो आप कि mole fraction A B B के हैं, ए के जीरो हैं, तो इसका सिर्फ प्रेशर होगा यहाँ पे। मगर आप इस साइड अगर इसको ले जाओ, ठीक है, इसको इधर इधर की साइड ले जाओ, तो आप देख रहे हो प्रेशर बी का कम हो रहा है क्योंकि यहाँ इसके नंबर ऑफ मोल्स के हैं जीरो है। तो ये बता रहा है कि जो पार्शियल Vapour Pressure है और जो हमारा प्योर Vapour Pressure है या Vapour Pressure है किसी कंपोनेंट का डिपेंड करता है उसके मोल फ्रैक्शन पे, ठीक है ना। तो यही है। अब टोटल प्रेशर आपको निकालना है तो दोनों की वैल्यू को आप ऐड कर दो, ठीक है ना, इन दोनों वैल्यू को आप ऐड कर दो भाई, तो आपको मिलेगा total Vapour Pressure of the solution, ठीक है। तो सिंपल है। तो Vapour Pressure of binary solution that obeys Raoult's law, the black line show the total Vapour Pressure as a function of the mole fraction of component B and the two green lines are the partial pressure of the two component. तो ये सिंपल है, ठीक है। तो इसको अगर समझ में नहीं आया तो आप मुझे मैसेज कर सकते हो ग्रुप में, बता सकते हो ये दिक्कत है। चलो एक क्वेश्चन करते हैं इसी जो हमने ऊपर डेरिवेशन किया था, ठीक है। एक सॉल्यूशन है आपके पास, कंटेन करता है बेंजीन और टोलुइन, ठीक है, सॉल्यूट और solvent, and total Vapour Pressure of solution is P T and equals to hundred plus sixty X B, एक इक्वेशन है। तो उन्होंने बताया कि भैया जो टोटल Vapour Pressure है उस सॉल्यूशन का इतना है, आपने निकालना है found out the pure Vapour Pressure of benzene, P naught A निकालना है और टोलुइन, दोनों का आपने क्या निकालना है, पी not a निकालना है। तो ये सिंपल सी इक्वेशन अगर आप कंपेयर करो, ठीक है, तो ये कौन सी इक्वेशन है जो हमने भी इक्वेशन टू करी थी, ठीक है ना, जो टू वाली इक्वेशन थी उसको देखो आप कंपैरिजन करो इस वाली इक्वेशन से, तो आपको मिलेगा पी टोटल इक्वल्स टू क्या है, P naught A plus P naught B minus P naught A X B, ठीक है ना। अब आपको पता है कि हंड्रेड क्या है हमारा पी नॉट ए, मतलब पी नॉट ए की वैल्यू क्या है हंड्रेड, तो हमको पता चल गया पी नॉट ए तो हमको गिवन है भैया पी नॉट ए क्या है हमारा हंड्रेड। तो एक तो आपको सीधा निकल गया पी नॉट ए अगर बेंजीन है तो इसका Vapour Pressure आपने निकाल लिया क्या है हंड्रेड है, ठीक है ना। दूसरा आपने निकालना है पी नॉट बी, मतलब आपने टॉलुइन का Vapour Pressure निकालना है, तो आपको चाहिए यहाँ पे पी नॉट बी, तो आपने क्या पी नॉट बी ये क्या है पी नॉट बी है, तो यहाँ पे क्या है पी नॉट बी हमारा क्या है ये P naught B minus P naught A equals to किसके है सिक्सटी के। ये इक्वेशन जब आप कंपेयर करोगे तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। और एक्स बी की वैल्यू आपको अभी देखते हैं, ठीक है। अब देखो तो आपको पता चल गया भैया P naught B minus P naught A की वैल्यू किसके इक्वल आ रही है सिक्सटी के। तो यहाँ से आप सिंपल पी नॉट बी निकाल सकते हो जो कि क्या आएगा वन सिक्सटी। इक्वेशन में रखो P naught E equal to sixty है, पी ए की वैल्यू यहाँ से पुट करो, ठीक है। पी नॉट की वैल्यू आपको पता है कितनी हंड्रेड, यहाँ पुट करो तो आ जाएगा वन सिक्सटी। तो पी नॉट बी कितना आया वन सिक्सटी। तो इस इक्वेशन के थ्रू आप कंपेयर करके बता सकते हो कि जो हमारा ये एक नंबर या दो नंबर में कहीं आया था किसी एग्जाम में, ठीक है ना। तो ये इस तरह से कंपेयर करके आप बता सकते हो कि हमारे पास जो पी नॉट ए है पी नॉट बी आप कैसे निकाल सकते हो, ठीक है। एक और नोट करने वाली बात बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, देखो ये एक नंबर या दो नंबर में पूछी जाती है, ये छोटी सी एनसीईआरटी में एक लाइन है, ठीक है, इस, इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी आते आ जाते हैं, ठीक है। तो इसको आप जरूर पढ़ना, ठीक है, ये भूलना मत। If A and B are in gaseous phase, अगर वो कहता है कि अगर ये मोल फ्रैक्शन जो है दोनों के दोनों गैसेस फेज में, दोनों के दोनों कंपाउंड क्या है अगर गैसेस फेज में, वैसे तो लिक्विड फेज में होते हैं जनरली जो हम पढ़ रहे हैं, मगर अगर ये दोनों के दोनों क्या हैं गैसेस फेज में है, ठीक है, तो हम उसका जो मोल फ्रैक्शन है वो क्या होगा वाई ए और वाई बी होगा। वहाँ क्या था एक्स ए और एक्स बी, मगर यहाँ क्या हम इसे डिनोट करेंगे वाई ए और वाई बी होगा मोल फ्रैक्शन ही, मगर उसे किसे डिनोट करेंगे वाई ए और वाई बी से। Are their mole fraction and pure vapour pressure of A and B is, और जो प्योर Vapour Pressure को कैसे निकालोगे आप, P A equals to Y A P T, जो टोटल Vapour Pressure होगा उसको मल्टीप्लाई किया जाएगा उसके मोल फ्रैक्शन से, तब जाके आपको इसका Vapour Pressure मिलने वाला है, ठीक है ना। तो ये सिंपल है। अगर ये किसमें हो हमारे गैसियस फेज में हो, जब हमारे मोल फ्रैक्शन क्या हो किसमें गैसियस फेज में हो, ठीक है। चलो अब एक क्वेश्चन करते हैं ऐसे ही, ठीक है, ये मेरे एक क्वेश्चन सॉल्व किया था उससे है, ठीक है, ठीक है। तो पढ़ते हैं एनसीईआरटी का एक क्वेश्चन है आपका, बहुत ज़्यादा सिंपल। देखो Vapour Pressure of a chloroform, vapour pressure of chloroform का फॉर्मूला होता है C H C L three, ठीक है, and di dichloromethane C H two C L two at two ninety eight kelvin are two hundred M M H G and four one five मतलब four hundred fifteen M M H G, ये इनका Vapour Pressure है, ठीक है।
Calculate the vapour pressure of the solution. आपने टोटल Vapour Pressure निकालना है, दोनों को सॉल्यूशन को जब मिक्स किया जाएगा तो उसका टोटल जो Vapour Pressure है वो कितना होगा। Prepared by the mixing of two twenty five point five gram of C S C L three, मतलब क्लोरोफॉर्म इतना दिया है आपको, ठीक है, उसका वेट इतना है, और 40 ग्राम का आपको दिया है सी एच टू डाइक्लोरोमीथेन, ठीक है ना। तो, एट 298 केल्विन, तो टेम्परेचर का तो यहाँ पे कोई ऐसा कोई फॉर्मूला अभी तक पढ़ा नहीं है हमने। और दूसरा जो क्वेश्चन है वो उसमें इसी में दिया है दूसरा part, also find the mole fraction of each in vapour phase. आपने इसका वेपर फेज में भी क्या करना है, जो अभी इक्वेशन पढ़ी ना, हाँ, तो एक नंबर में आ जाता है कि भैया वेपर फेज में भी आप क्या निकालो, इनका मोल फ्रैक्शन निकालो, मतलब वाई ए वाई बी की वैल्यू निकालो भाई। तो सबसे पहले कोई भी क्वेश्चन करने से पहले हम क्या करते हैं, गिवन लिखते हैं कि भैया गिवन क्या क्या दिया है, या गिवन के बेस पे ही और निकालना क्या, फाइंड आउट क्या करना है आपको, उसी के बेस पे हम देखते हैं कि आपके पास कौन सा फॉर्मूला यहाँ पे यूज होने वाला है। तो सबसे पहले कंडीशन होती है कि गिवन लिखो आप, तो गिवन क्या है, vapour pressure of, vapour pressure of, uh, chloroform, मतलब पी नॉट है ना, पी नॉट की वैल्यू आपको दी है, Vapour Pressure of P naught की वैल्यू दी है। तो आपको क्या निकालना पड़ेगा, पार्शियल तो निकालना ही निकालना पड़ेगा भैया, क्योंकि हमको टोटल Vapour Pressure कैसे निकाला जाता है किसी सॉल्यूशन का, जब आप पार्शियल Vapour Pressure आपको पता चले। मगर यहाँ पे पार्शियल तो दिया नहीं है, यहाँ पे उसने क्या दिया है, प्योर Vapour Pressure दिया है, ठीक है। तो प्योर Vapour Pressure से पार्शियल Vapour Pressure कैसे निकालते हैं, Raul's Law ने हमको बताया है, ठीक है। तो सबसे पहले आपने कहा पी नॉट की वैल्यू कितनी है, two hundred M M H G, ठीक है। वैसे ही डाइक्लोरोमीथेन की है two four fifteen M M H G, ये प्योर पी नॉट है, ठीक है। अब गिवन मास, गिवन मास का मतलब क्या है, गिवन मास से आप निकालोगे मोल फ्रैक्शन। कैसे निकालोगे, तो पहले नंबर ऑफ मोल्स निकालोगे और फिर उसके बाद मोल फ्रैक्शन हम निकालेंगे। तो मास इसलिए आपको यहाँ पे दिया गया वो कितना है, क्लोरोफॉर्म का है 25.5 एंड डाइक्लोरोमीथेन का है 40 ग्राम, ठीक है। तो यहाँ से आपको पता है कि भैया आपको पता तो चलिए कौन सा फॉर्मूला आपको निकालने, निकालने के लिए चाहिए, टोटल Vapour Pressure निकालना है किसी भी सॉल्यूशन का। तो आपको पता है पी नॉट एक्स ए, ठीक है, और पी नॉट एक्स बी, ये भी एक फॉर्मूला है, P A P not B, दोनों की बात एक ही है। तो पी नॉट तो हमको गिवन है, ठीक है, पी नॉट तो गिवन है, और ये वाला फॉर्मूला ही भैया आप लगा सकते हो, ठीक है ना, दोनों में से कोई भी फॉर्मूला लगाओ तो, मगर दोनों फॉर्मूले के लिए आपको मोल फ्रैक्शन पता होना जरूरी है, ठीक है, दोनों का मोल फ्रैक्शन आपको पता होना जरूरी है। तो मोल फ्रैक्शन कैसे निकाला जाए, मोल फ्रैक्शन आपको पहले भी हमने बताया है कि सबसे पहले जो हमने पढ़ाया था फर्स्ट वीडियो में, उसमें पढ़ना कि मोल फ्रैक्शन कैसे निकाला जाता है। मोल फ्रैक्शन अगर ए का निकालना है तो हम बोलेंगे number of moles of A, ठीक है, upon total number of moles of solution, ठीक है। दोनों कंपोनेंट का मोल्स ऐड किए जाएँगे और उसको आप डिवाइड कर दो किससे, किसी जिसका आपको मोल फ्रैक्शन निकालना है। तो अब नंबर ऑफ मोल्स कैसे निकालते हैं, ये नंबर ऑफ मोल सिंपल आपको पता है, given mass upon molar mass. Given mass कितना है, गिवन मास हमारा यहाँ पे ये गिवन मास दिया हुआ है, ठीक है ना, बहुत ज़्यादा सिंपल। बस आपने आपको थोड़े छोटे छोटे फॉर्मूले याद होने चाहिए और याद रखना पेपर में या प्रीवियस ईयर के पेपर उठा के देख लेना भैया। Chemistry में अभी तक, अभी तक कह रहा हूँ, अब आगे मुझे नहीं पता, मगर अभी तक जितने भी क्वेश्चन आए हैं हंड्रेड परसेंट तो कुछ भी नहीं होता, मैं मगर मैं नाइन्टी फाइव परसेंट कह सकता हूँ कि सारे के सारे क्वेश्चन आपके फॉर्मूले बेस्ड आते हैं। मतलब आपने फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए और बस आपने उसमें वैल्यू पुट करनी है और आंसर आपको मिलता है, कैलकुलेशन करनी है आपको आनी चाहिए, ठीक है ना। तो बहुत ज़्यादा सिंपल होते हैं Chemistry में जितने भी न्यूमेरिकल आते हैं, बस आपको फॉर्मूले पता होने चाहिए, फॉर्मूले बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और बस आपने यहीं देख लो, बहुत ज़्यादा सिंपल है, बस आपको पता होना चाहिए कौन सी वैल्यू कौन से फॉर्मूले से आती है, ठीक है ना। अब देखो आपको पता है नंबर ऑफ मोल्स कहाँ से पता चलेगा, given mass upon molar mass, given mass यहाँ दिया हुआ है, ठीक है। तो आपने कहा अगर आपको डाइक्लोरोमीथेन का निकालना है तो आप करो गिवन मास कितना है फोर्टी ग्राम, ये देखो ये गिवन है फोर्टी ग्राम दिया हुआ है यहाँ पे, ठीक है, अपॉन एट्टी फाइव, ये मोलर मास आपको कैलकुलेट करना आना चाहिए भाई, ये बहुत बेसिक है, ठीक है। तो आप कैलकुलेट करोगे तो हमको एक्स ए या एक्स बी की वैल्यू हमको पता चल जाएगी। वैसे ही आप क्लोरोफॉर्म का निकाल सकते हो, गिवन मास का है इतना इतना ग्राम, तो इसको आपको कॉल ये मोलर मास आपको कैलकुलेट करना आना चाहिए। तो आपको पता चल गया इस दोनों का एक्स ए वो नंबर ऑफ मोल्स पता चल गए, ठीक है। अब नंबर ऑफ मोल्स पता चल गए तो आप मोल फ्रैक्शन निकाल सकते हो, इस फॉर्मूले में रखो। अगर एन ए का निकालना है तो आप टोटल ऐड करोगे तो टोटल नंबर ऑफ मोल्स कितने हो गया, ठीक है। तो आपको पता चला टोटल नंबर सॉरी, ठीक है, टोटल नंबर ऑफ मोल्स कितने हो गए, टोटल नंबर ऑफ मोल्स हमारा इतना हो गया भाई, ये है, ये है टोटल नंबर ऑफ मोल्स, ठीक है, zero point six eight three. अब आपको एक्स बी का निकालना है, अगर आप ये वाला फॉर्मूला यूज कर रहे हो, ठीक है, तो एक्स बी का निकालोगे तो क्या होगा, आप बोलोगे एक्स बी का जो नंबर ऑफ मोल्स आए हैं कितने हैं, इतने, ठीक है, upon total number of moles जो कि है इतने, तो आपने कहा कितना आया zero point six eight eight, ठीक है, इतना हमारे नंबर ऑफ मोल्स आ चुके हैं। अब ए भी आप निकाल सकते हो, X A upon X B करके, ठीक है, प्लस, हाँ, X A sorry X A plus X B equals to one. अब यहाँ से आप एक्स ए भी निकाल सकते हो, तो आप आपको दोनों एक्स ए एक्स बी की वैल्यू आपको पता चल गई है, ठीक है। P naught P, P naught A, P naught B भी आपको गिवन है, तो आप दोनों, दोनों में से कोई भी फॉर्मूला रखो, आंसर आपको मिलने वाला है, ठीक है। सबकी वैल्यू आपको पता चल गई। तो टोटल Vapour Pressure कैलकुलेट करें कितना आएगा हमारा three forty seven point nine M M H, ठीक है। बहुत ज़्यादा सिंपल है, फिर से आप देखें, एक बार देखें और खुद से करने की कोशिश करें। और इससे रिलेटेड अगर टाइम लग जाए, अगर आप वैसे तो टाइम ही टाइम है आप लोगों के पास आजकल, ठीक है, टाइम लग जाए तो एक दो क्वेश्चन और करें। अगर आपको नंबर ऑफ मोल्स नहीं आता तो फिर से करें, ठीक है, बस आपको यही पता होना चाहिए भैया मोल फ्रैक्शन क्या होता है, नंबर ऑफ मोल्स कैसे निकालते हैं, मोलर मास कैसे निकालते हैं, ये बेसिक है। अगर आपको ये आता है तो आप ये सारे क्वेश्चन आसानी से कर सकते हो, ठीक है। अब पार्ट, अब वो कहता है कि सेकंड पार्ट, सेकंड पार्ट क्या है इसका कि find out the mole fraction of each component in vapour phase. Vapour phase में आपको पता है भैया पी टोटल आपने अभी निकाला है, पी टोटल हमने अभी निकाला है, तो फॉर्मूला पी टोटल हमने अभी ये निकाला है, ठीक है ना, पी टोटल यहाँ से निकाला है, तो आपको पता है कि यह है formula P naught A into X A partial, ठीक है, partial vapour pressure P naught B into X B. अब गैसेस फेज में क्या हो जाएगा, P A partial vapour pressure अगर आपको इसका निकालना है, ठीक है, पार्शियल Vapour Pressure निकालना है तो आपको पता है कि पार्शियल Vapour Pressure कैसे निकालेंगे। पार्शियल Vapour Pressure यहाँ दिया है भैया, एक्स ए आपको पता हुआ है, ठीक है, पी नॉट आपको पता है, तो पार्शियल Vapour Pressure भी आप निकाल सकते हो। पी नॉट कहाँ से पता चला है, गिवन है, एक्स ए हमने अभी निकाला है, ठीक है ना, ये देखो एक्स ए यहाँ से निकाला है, एक्स बी हमने यहाँ से निकाला है, ठीक है ना। तो आपको पता चल गया भैया पार्शियल Vapour Pressure of A भी निकाल सकते हो और बी भी आसा-, आसानी से निकाल सकते हो। अब मोल फ्रैक्शन का फॉर्मूला है, मोल फ्रैक्शन आपने वेपर फेज में मोल फ्रैक्शन निकालना है तो आपके लिए वेपर फेज का फॉर्मूला क्या होता है, partial vapour pressure of A equals to mole fraction of A into total vapour pressure. तो एक्स ए का वेपर फेज में अगर मोल फ्रैक्शन निकालना है तो इसको आप क्या करोगे, पी टी को यहाँ नीचे ले जाओगे तो ये डिवाइड हो जाएगा P A upon P T, बस, ठीक है, बहुत ज़्यादा simple, P A upon P T. तो यहाँ से आप वाई ए निकाल सकते हो इन वेपर फेज, ठीक है। और आप यहाँ पे अब दूसरा क्वेश्चन ये है, इसको नोट, वीडियो पॉज करना और इसको नोट करना, ठीक है। अ, लो थोड़ा सा जूम कर लेते हैं भैया, ठीक है। तो आप क्या करोगे, इस क्वेश्चन इसको आप पॉज करना तो नोट करना, आंसर आपका इतना आना चाहिए, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा सिंपल है, आपको मोल फ्रैक्शन पता होना चाहिए, नंबर ऑफ मोल्स पता होना चाहिए कैसे निकालते हैं, ठीक है, मोलर मास कैसे निकालते हैं, बेसिक क्वेश्चन है, ठीक है। सारे क्वेश्चन हमारे फॉर्मूले बेस्ड ही इसमें आते हैं, ठीक है। तो चलो अब नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। हमारा जो है नेक्स्ट स्लाइड वो है हमारे पास, हाँ नेक्स्ट स्लाइड है हमारे पास ideal and non ideal solution, ठीक है। तो ideal और non ideal solution क्या होता है भैया, ठीक है, अभी बताया है जैसे कि एक ideal गैस का फॉर्मूला होता है, ठीक है, तो वैसे ही हमारे एक कौन सा फॉर्म ideal solution और non ideal solution होता है। जनरली ideal solution बोला जाता है अगर जनरल टर्म में आकर हो जो Raul's Law को फॉलो करें, ठीक है। Raul's Law को फॉलो क्यों करें भाई, ठीक है, जनरली कंडीशन क्या है, Raul's Law को फॉलो क्यों करने चाहिए, उनकी क्या कंडीशन होनी चाहिए। तो कहता है कि जब हम किसी दो कंपोनेंट को मिलाते हैं, ए और बी को आपस में मिलाते हैं, ठीक है, ए और बी को मिलाएँगे तो उनके जो उनके बीच में कुछ, सॉरी, उनके बीच में कुछ रिएक्शन होंगी, उनके बीच में क्या होंगी, कुछ रिएक्शन। कोई भी सॉल्यूशन आप मिलाते हो तो भैया दो कंपोनेंट मिलाओगे तो उनके बीच में रिएक्शन तो अभी सॉल्यूशन होगा तभी तो वो मिक्स होंगे आपस में, तो उस टाइम पे कुछ रिएक्शन होगी। तो जो रिएक्शन होगी तो रिएक्शन क्या हो सकती है, हीट एंडोथर्मिक भी हो सकती है और एक्सोथर्मिक भी रिएक्शन हो सकती है, ठीक है। अगर वो कह रहा है कि, तो वो कह रहा है कि ideal solution जो होता है, जब आप उनको दोनों कंपोनेंट को आप मिलाते हो तो जो सॉल्यूशन बनता है, ठीक है ना, तो वो ideal तब होगा अगर उसमें ना तो कोई हीट निकले ना कोई एब्जॉर्ब हो, ठीक है, ना ही हीट इवॉल्व हो ना ही एब्जॉर्ब हो ड्यूरिंग मिक्सिंग, मिक्सिंग के टाइम पे। तो ऐसे सॉल्यूशन को ideal solution बोला जाता है। मतलब डेल एच की जो वैल्यू है वो क्या होनी चाहिए हमारी, जीरो होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए भैया, जीरो होनी चाहिए, ठीक है। दूसरी एक कंडीशन तो ये हो गई। दूसरी कंडीशन क्या है, ठीक है, इसको अगर आप और अच्छे से पढ़ना है तो पढ़ लो भाई, ठीक है। दूसरी कंडीशन क्या है, del V, del V equals to है जीरो, मतलब जो वॉल्यूम है उसका, जब आप कंपाउंड को मिलाओ आपस में तो उनका जो वॉल्यूम है ना इंक्रीज होना चाहिए ना डिक्रीज होना चाहिए। मतलब जैसे आपने 50 एम एल एक कंपोनेंट लिया, दूसरा कंपोनेंट भी आपने 50 एम एल लिया, तो उनको जो मिलाने पर जो जो कंपोनेंट का जो सॉल्यूशन बनेगा वो 100 एम एल का बनना चाहिए। मतलब 50 और 50, ना वो 90 होना चाहिए ना वो 110 होना चाहिए, वो 100 एम एल का ही बनना चाहिए, ठीक है। मतलब डेल में, डेल we में जो चेंज आएगा, जो मिक्सिंग में चेंज आएगा वो जीरो होना चाहिए, ठीक है ना। एक कंडीशन ये। अब आप बोलोगे कि भैया वॉल्यूम तो उतना ही होना चाहिए, उनका इंक्रीज डिक्रीज कैसे हो सकता है? डिपेंड करता है, डिपेंड करता है कि उनके मिक्स होने पर उन जो नया कंपोनेंट बनने वाला है ए और बी, उनके बीच में कितना कैसा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है। अगर आप फोर्स ऑफ अट्रैक्शन के बीच में ज़्यादा है, समझ रहे हो, अगर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जैसे प्योर कंपोनेंट थे ए और बी, ये क्या है, प्योर कंपोनेंट है, ठीक है। अगर इनके बीच में, <clears throat> अगर ए ए के बीच में और बी बी के बीच में आपस में, ठीक है, इनके बीच में क्या है, इंटरेक्शन ज़्यादा है, ठीक है, then in compare to A और बी, मतलब जब इनको मिक्स किया जाएगा इनके बीच में कम अट्रैक्शन हो रहा है then उनके प्योर फॉर्म में, फॉर्म से, ठीक है, जब कंपैरिजन किया जाएगा कि अट्रैक्शन ए और बी के बीच में क्या है, समझ रहे हो ना, ठीक है, ए और बी का जो अट्रैक्शन है जब हमने मिक्स किया इनका अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा है, ठीक है, और जब वो प्योर फॉर्म में थे उनका अट्रैक्शन क्या है, कम है, आपस में उनका अट्रैक्शन कम है, मगर ए और बी के साथ एक दूसरे के साथ उनका अट्रैक्शन कंपाउंड दोनों मॉलिक्यूल का अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा है, तो ये इनका क्या होगा, बॉन्ड डिस्टेंस कम होगी, ठीक है, अट्रैक्शन ज़्यादा है, बॉन्ड लेंथ कम होगी, बॉन्ड लेंथ कम होगी तो आपको पता है मॉलिक्यूल ज़्यादा क्लोज होंगे, मॉलिक्यूल ज़्यादा क्लोज होंगे तो भैया इनका जो वॉल्यूम है वो कम होने वाला है। अगर अट्रैक्शन कम है तो ये बॉन्ड लेंथ ज़्यादा होगी, ठीक है, अट्रैक्शन कम है बॉन्ड लेंथ ज़्यादा होगी, तो जिसकी वजह से मॉलिक्यूल्स क्या होंगे, दूर होंगे, ठीक है ना, और इसकी वजह से उनका वॉल्यूम में भी इंक्रीज हो सकता है। तो इसलिए वो कह रहा है कि जो डेल we क्या है हमारा, क्या होना चाहिए, डेल we हमारा क्या होना चाहिए, <clears throat> जो डेल we है वो जीरो होना चाहिए, ठीक है ना, जो डेल we है हमारा वो क्या होना चाहिए भैया, वो जीरो होना चाहिए। तो अब दो कंडीशन है। अब एक हम आ, अंदर की बात करते हैं, अंदर की बात करना जरूरी है, chemistry है भाई, ठीक है। अंदर की बात अगर हम करते हैं वो है मॉलिक्यूलर लेवल, ठीक है। ये तो हम फिजिकल लेवल हो गया, बाहर से आपने देख दिया। अब मॉलिक्यूलर लेवल में ideal solution कैसे होते हैं, वो कहता है कि the attraction, the interaction, ठीक है, between A and B component, वो हमेशा ए ए के इक्वल, जो ए ए के बीच में जो इंटरेक्शन है, ठीक है, वो इक्वल होना चाहिए बी बी के इंटरेक्शन के साथ, और वो इक्वल होना चाहिए ए बी का इंटरेक्शन, मतलब इन सारे मॉलिक्यूल जो आपस में इंटरेक्शन कर रहे हैं वो बराबर होना चाहिए, मतलब ना कम ना ज़्यादा, ठीक है, बराबर होना चाहिए। जैसे ए के बीच में था वैसे बी बी के बीच में होना चाहिए, वैसे ही जब उनको मिक्स किया जाए तो उनके बीच में भी वैसे ही इंटरेक्शन होना चाहिए। मतलब जैसे इसकी वैल्यू क्या है, टेन है, तो इसकी वैल्यू भी टेन ही होनी चाहिए, और इसकी वैल्यू भी, इनके अट्रैक्शन की वैल्यू भी टेन होनी चाहिए, ठीक है। तो क्या होगा, कोई चेंज इस पे नहीं आना चाहिए। तो ये क्या है हमारा मॉलिक्यूलर लेवल में अगर हम बात करें तो कहता है कि सॉल्यूशन के जो, ठीक है, ideal तब होगा जब इनके बीच में इंटरेक्शन जो है वो सेम हो। तो solution in which inter intermolecular interaction between the component are of same magnitude as found in pure component, that is ideal solution, ठीक है, that is ideal solution. हाँ, note practically no solution is ideal. हमने जैसे बताया था कि इलेवन क्लास में स्टेट्स ऑफ मैटर में जो कोई भी गैस ideal गैस नहीं होती, ठीक है, मगर बिहेव कर सकती है अगर हम उसको एक सर्टेन कंडीशन में लेके आए, ठीक है। तो वैसे वो कहता है कि कोई भी सॉल्यूशन प्रैक्टिकली ideal नहीं होता, मगर उसको बहुत ज़्यादा अगर डाइल्यूट किया जाए, वेरी डाइल्यूट, ठीक है, वेरी डाइल्यूट किया जाए तो वो नियरली ideal हो सकता है, मतलब उसके आसपास आ सकता है, मगर कंप्लीट ideal नहीं हो सकता, ठीक है। तो एग्जाम्पल यहाँ दिया है बेंजीन और टॉलविन, ठीक है, दूसरा एन हेक्सेन है, एन हेप्टेन, ठीक है। ऐसे कुछ एग्जाम्पल हैं जो ideal solution हो सकते हैं, ठीक है ना। तो कंडीशन आपको पता चल गई भाई कि कोई कोई सॉल्यूशन ideal कब होगा, एक तो रोबल और जो Raul's Law उसको ओबे होना चाहिए, ठीक है, जो डेल एच की वैल्यू है वो जीरो होनी चाहिए, ठीक है, डेल we भी जीरो होना चाहिए, और जो इंटरेक्शन है उनके बीच में वो भी जीरो होना चाहिए, मतलब सेम होना चाहिए, ठीक है। अब नेक्स्ट है हमारे पास non-ideal solution, ठीक है, क्या है हमारे पास next non ideal solution. Non ideal solution simple, जो ideal नहीं होंगे। अब ideal कौन नहीं होंगे, जो Raul's Law को ओबे नहीं करेंगे, ठीक है। हमने कहा ideal solution वो होते हैं जो Raul's Law को ओबे करते हैं, non-ideal वो होंगे जो Raul's Law को ओबे नहीं करेंगे। अब कैसे, ये रियल सॉल्यूशन होते हैं जो एक्चुअली में मिलते हैं, ठीक है। तो कहता है कि जो non-ideal solution होते हैं उनकी जो कंडीशन है डेल एच की value not equals to zero, मतलब जीरो से ज़्यादा भी हो सकती है कम भी हो सकती है, ठीक है। मतलब वैल्यू क्या होती है मिक्सिंग करने पर वो हीट इवॉल्व भी कर सकते हैं और एब्जॉर्ब भी कर सकते हैं, दोनों चीज़ कर सकते हैं, मतलब एक्सो भी हो सकता है एंडो भी हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं। डेल we mix वो भी नॉट इक्वल टू जीरो, मतलब जो वॉल्यूम होगा वो इंक्रीज भी हो सकता है और डिक्रीज भी हो सकता है। देखो which depict that there will be some expansion और contraction in the dilution of liquids, ठीक है। जब लिक्विड को डाइल्यूट किया जाएगा तो या एक्सपेंड होंगे वो, ठीक है, मॉलिक्यूल, या फिर कॉन्ट्रैक्ट होंगे, तो वॉल्यूम इंक्रीज हो सकता है और डिक्रीज भी हो सकता है। अब ideal solution हमारे दो टाइप के हैं, ठीक है, ideal solution हमारे क्या है, दो टाइप के। वो कहता है कि एक होता है हमारा positive deviation from Raoult's law, एक शो करता है negative deviation from Raoult's law. सबसे पहले हम पढ़ते हैं हमारा positive deviation from Raoult's law, मतलब ये Raoul's Law है, एक ग्राफ यहाँ पे दिखा देता हूँ, ये Raoul's Law है, तो ये पॉजिटिव मतलब इससे ऊपर शो करता है, जो Raoul's Law की वैल्यू आती है, ठीक है, Raoul's Law का जो ग्राफ है उसके ग्राफ से वो ऊपर चल जाता है। ये देखो ये ऊपर को जा रहा है ना, यहाँ से भी ऊपर को जा रहा है ये, तो ये Raoul's Law से हाई वैल्यू शो करते हैं, ठीक है। तो ये क्या है हमारे पॉजिटिव डेविएशन वाले non-ideal solution होते हैं, ठीक है। अब कैसे होते हैं, आपने कहा कि आपके पास positive deviation from Raoult's law occurs when the vapour, मतलब पॉजिटिव डेविएशन कब शो होता है, when the vapour of the component is greater than what is expected in Raoult's law, ठीक है। जब Vapour Pressure क्या हो, ज़्यादा हो, जो हम Raoul's Law से एक्सपेक्ट कर रहे थे उससे जो सॉल्यूशन का Vapour Pressure है वो ज़्यादा हो जाता है। फॉर एग्जांपल अगर आप क्या करो, दो कंपोनेंट लो, ठीक है, ए और बी, तो आपने कहा जो पार्शियल Vapour Pressure है, ठीक है ना, जो पार्शियल Vapour Pressure कब आएगा, जब आप सॉल्यूशन को मिक्स करोगे, ठीक है। Partial vapour pressure is greater than its pure component, समझ रहे हो बात को, ठीक है। जो पार्शियल Vapour Pressure है पी ए जो हमने मिक्स किया, पार्शियल कब आता है, जब सॉल्यूशन बनता है, पी नॉट कब आता है, जब एक ही कंपोनेंट होता है, ठीक है। जो प्योर कंपोनेंट का जो Vapour Pressure है, अगर पार्शियल Vapour Pressure उससे ज़्यादा हो जाता है, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे देखो, दिख रहा है, ठीक है, अगर वो कहता है कि P A is greater than P naught X A, मतलब प्योर से ज़्यादा हो जाए, जो प्योर कंपोनेंट का Vapour Pressure है जब उसको मिक्स किया जाएगा आपस में, ठीक है, अब जो पार्शियल Vapour Pressure आएगा वो उसके प्योर कंपोनेंट से भी ज़्यादा आने लग गया, ठीक है, ज़्यादा आने लग गया। वैसे ही B P B is greater than P naught B X B, ठीक है, पार, पार्शियल क्या है, पी not pure से ज़्यादा आ रहा है। The total vapour pressure P naught A X A and P naught B X B is greater than what it should be according to Raoult's law, ठीक है, समझ रहे हो ना। तो कह रहा है कि पहले जो प्योर कंपोनेंट था उसका वैल्यू क्या है, कम है then partial, partial से, ठीक है, अगर ज़्यादा आ जाती है, ठीक है, ऐसा क्यों होता है, देखो ऐसा क्यों होता है, ऐसा इसलिए होता है कि अगर वो कहता है कि जो सॉल्यूट जो सॉल्यूट सॉल्वेंट के बीच में जो फोर्स है वो कम है, ठीक है, जो सॉल्यूट और सॉल्वेंट के बीच में जो फोर्स है, ठीक है, जो मतलब हमने बोला था ए ए और ए ए के बीच में जो इंट्रैक्शन है, देखो ये दिखा है यहाँ पे बनाया भी है, ठीक है, ए बी के बीच में जो इंट्रैक्शन है वो कम है ए और बी बी के बीच का इंट्रैक्शन, ठीक है, वो जो ए बी क्या है सॉल्यूशन का जो आपस में कंपोनेंट मिल चुके हैं, ए ए क्या है, बी बी क्या है, ये हमारा जब वो प्योर कंपोनेंट थे, ठीक है, ए ए और बी बी क्या है, जब वो प्योर कंपोनेंट, जब इनको आपस में मिक्स किया, ये ए बी ने आपस में बॉन्डिंग कर दिया। अब जो ए ए प्योर फॉर्म में जो उनका आपस में इंटरेक्शन था वो ज़्यादा है, और ए बी जो नया सॉल्यूशन बना है, नया बॉन्डिंग बनी है ए बी के बीच में, वो कम है, ठीक है। तो इसको आप हीट करोगे तो कौन जल्दी टूटेगा? जो वीक होगा, ठीक है। तो ए बी वीक है, ए ए क्या है? स्ट्रॉन्ग। तो Vapour Pressure किसके ज़्यादा, वेपर किसके ज़्यादा बनेंगे? जो वीक है, ठीक है। अभी तो स्ट्रॉन्ग है, इसके वेपर जो प्योर वाले हैं वो स्ट्रॉन्ग है, ठीक है, इनके वेपर कम बनेंगे, ए बी के वेपर ज़्यादा बनेंगे क्योंकि वो वीक है। अब वेपर ज़्यादा बनेंगे तो ज़्यादा Vapour Pressure, और ज़्यादा Vapour Pressure तो हमारा ये क्या शो करेंगे? Positive deviation. आया समझ में? आया समझ में? ठीक है, ठीक है। फिर से सुनो, अगर ए ए मतलब या फिर बी बी मतलब प्योर कंपोनेंट के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है या इंट्रैक्शन है वो ज़्यादा है then solution के अट्रैक्शन, मॉलिक्यूल्स के अट्रैक्शन के सामने, मतलब ए बी का अट्रैक्शन कम है, मतलब बॉन्ड जो वीक है, सिंपली बोला जाए जो ए बी का जो बॉन्ड, जो सॉल्यूशन के बीच में जो बॉन्ड बना है वो वीक है then pure component, ठीक है, प्योर कंपोनेंट का जो बॉन्ड है वो ज़्यादा है, स्ट्रॉन्ग है then A B के कंपैरिजन में, तो ए बी का जो बॉन्ड है वो वीक है, तो वीक है तो भैया वो टेम्परेचर देने पे वो जल्दी से टूट जाएँगे। अब जल्दी टूटेंगे तो वेपर बनाएँगे, अब जब वेपर ज़्यादा बनाएँगे तो ज़्यादा Vapour Pressure, और Raul's Law Vapour Pressure की बात करता है तो ये हमेशा क्या दिखाएगा? Raul's Law से पॉजिटिव डेविएशन दिखाएगा। तो ये कंडीशन याद रखना, ठीक है ना। क्या होना चाहिए? पॉजिटिव डेविएशन वो दिखाते हैं जिनका जो या सॉल्यूशन का जो इंट्रैक्शन है वो वीकर हो, ठीक है ना। तो volume of mixing is positive, तो वॉल्यूम ऑफ मिक्सिंग भी क्या होगी? पॉजिटिव होगी। क्यों? क्योंकि ये एक्सपेंड हो रहे हैं, इनके बीच में इंटरेक्शन कम है तो ये एक्सपेंड होंगे। कॉन्ट्रैक्ट तब होंगे जब अट्रैक्शन होगा, ठीक है ना। तो ये कॉन्ट्रैक्ट कब होंगे? कॉन्ट्रैक्ट कब होंगे? जब अट्रैक्शन होगा। एक्सपेंड कब होंगे? जब इनके ये क्या होंगे? वीक होंगे। तो जब आ, क्या होंगे ये एक्सपेंड होंगे, एक्सपेंड होंगे तो भैया वॉल्यूम मॉलिक्यूल दूर जाएँगे, जब दूर जाएँगे तो ज़्यादा स्पेस लेंगे और ज़्यादा स्पेस लेंगे तो वॉल्यूम इनका इंक्रीज होने वाला है। तो ये क्या शो करेंगे? पॉजिटिव वैल्यू शो करेंगे डेल we mix की, ठीक है। अब del V mix del H B क्या होगा हमारा? ग्रेटर होगा, ये पढ़ लेना, ठीक है। सिंपल है, एग्जांपल आपको दिया है acetone and carbon disulphide, acetone benzene, ये पेपर में आते हैं एक नंबर में कि पॉजिटिव डेविएशन वाले जो सॉल्यूशन है उनका एग्जाम्पल बता, acetone and ethanol, ethanol and water, ठीक है। अब इसी का वाइस वर्सा होता है नेगेटिव डेविएशन, ऐसे कंपाउंड जो कि शो करते हैं नेगेटिव डेविएशन। सिंपल है, वहाँ क्या हो रहा था, ए बी के बीच में अट्रैक्शन कम था, मगर यहाँ क्या होगा, ए बी के बीच में अट्रैक्शन ज़्यादा होगा। अब ज़्यादा होगा तो क्या होगा, यहाँ पे ये आसानी से टूटेंगे नहीं, इसे कम वेपर बनेगा then compare to pure, ठीक है। Raul's Law से क्या करेंगे, लो वैल्यू शो करेंगे, क्योंकि Vapour Pressure क्या है इनका कम है। क्यों है? क्योंकि इनका इंटरेक्शन ज़्यादा है। अब अट्रैक्शन ज़्यादा है तो डेल we की वैल्यू क्या होगी, वो भी कम होने वाली, क्योंकि मॉलिक्यूल आपस में ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहे हैं, तो ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहे हैं तो क्या होगा भैया, ये एक दूसरे से पास आएँगे, पास आएँगे तो भैया ये क्या होने वाले, क्लोज आएँगे तो कम स्पेस लेंगे, या कम स्पेस लेंगे तो वॉल्यूम कम होने वाला है, ठीक है। एग्जाम्पल दिया है क्लोरोफॉर्म एंड बेंजीन, ठीक है, ये सारे एग्जाम्पल आपको दिए हुए हैं, हाइड्रोक्लोरिक एसिड एंड वाटर। तो ये है आपके पास ideal non ideal solution, Raoult's law, ठीक है। अब लास्ट टॉपिक है आज का, तो जो है एजोट्रॉपिक, ठीक है। इसके बाद हम फिर सीधा टॉपिक में जाएंगे कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज, ठीक है। तो एजोट्रॉपिक सिंपल सुन लो, समझ लो, सीधे पढ़ाता हूँ मैं आपको हल्का हल्का समझने वाला। एजोट्रॉपिक मिक्सचर वो होते हैं जो कंडीशन होती है कि भैया जो जिन कम जो सॉल्यूशन में सॉल्वेंट और सॉल्वेंट का आपने क्या करता है एक फिक्स रेशियो में लेते हैं ना, कि आपने बोला कि भैया ट्वेंटी एम एल ये लिया, एट्टी एम एल लिया, तो टोटल सॉल्यूशन हो गया हंड्रेड एम एल, ठीक है। तो इनका फिक्स कंपोजिशन होना चाहिए कि हमने ये एट्टी लिया है, ये ट्वेंटी लिया है, फिक्स कंपोजिशन होना चाहिए हमारा सॉल्यूट और सॉल्वेंट का। बॉयल होने चाहिए एट कांस्टेंट टेम्परेचर में, ये हमारे इसलिए क्या होते हैं, ये कांस्टेंट टेम्परेचर में बॉयल होते हैं। Hence these are not separated by fractional distillation. जब एक ही टेम्परेचर पर ये मिक्सचर बॉयल होगा तो आप इसको अलग अलग फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से सेपरेट नहीं कर सकते, ठीक है। क्योंकि fractional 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 sorry fractional distillation के लिए हमें अलग अलग टेम्परेचर होना जरूरी है ताकि हमें क्या कर सकें, उसको सेपरेट आउट कर सकें। An ideal solution is never be a azeotropic solution, कोई भी ideal सॉल्यूशन हमारा एजोट्रॉपिक सॉल्यूशन नहीं होता, ठीक है। तो जैसे एग्जांपल ले लेते हैं, आपके पास ए ए कंपोनेंट है, एक बी है, दोनों को मिक्स किया, हाँ, तो आपने एक फिक्स कंपोजिशन लिया, ए का लिया आपने ट्वेंटी, बी का लिया एट्टी, तो आपने मिक्स किया, ये बनाया हंड्रेड एम एल। इसका बॉइलिंग पॉइंट था नाइन्टी, इसका था वन ट्वेंटी, और ये बॉयल हुआ नाइन्टी फाइव डिग्री टेम्परेचर पे, both boils at constant temperature. तो ये हो गया हमारे एजोट्रॉपिक मिक्सचर, ठीक है। अब टाइप्स ऑफ एजोट्रॉपिक मिक्सचर क्या होते हैं, लो बॉइलिंग एजोट्रॉपिक मिक्सचर क्या होते हैं। अगर आपके पास एक वाटर है फाइव परसेंट, इथेनॉल है नाइन्टी फाइव परसेंट, ठीक है ना, तो वाटर का जो बॉइलिंग पॉइंट है हंड्रेड है, इथेनॉल का सेवेंटी एट है, तो अगर सॉल्यूशन बॉयल हो रहा है सेवेंटी नाइन पे, मतलब ये उस टेम्परेचर पे बॉयल हो रहा है जिस टेम्परेचर पे हमारा लो बॉइलिंग पॉइंट वाला कंपोनेंट बॉयल होता है, ठीक है, तो उसे बोला जाता है low boiling point azeotrope. The boiling point of the solution is nearly similar to that component ethanol whose boiling point is lower than other component, therefore the azeotropes are called low boiling point, ठीक है। सेम इसी का वाइस वर्सा अगर आप देखें, ठीक है, इसका वाइस वर्सा देखें तो हमने कहा हाई बॉइलिंग पॉइंट एजोट्रॉपिक क्या होते हैं, एक अपने कहा वाटर है थर्टी परसेंट, नाइट्रिक है सेवेंटी परसेंट, जो वाटर है हमारा हंड्रेड डिग्री पे बॉयल होता है, ठीक है, हाँ, और जो हमारा नाइट्रिक एसिड है वो एट्टी थ्री पे बॉयल होता है, और जो सॉल्यूशन है वो वन ट्वेंटी पे हो रहा है। तो आप देख रहे हो कि वन, वन ट्वेंटी पे जो सॉल्यूशन बॉयल हो रहा है वो ज़्यादा वाले के पास है, ठीक है, मतलब जो वाटर के हंड्रेड डिग्री वाले के पास है या उसी के सिमिलर भी हो सकता है, ठीक है, तो इसे बोला जाता है हाई बॉइलिंग पॉइंट एजोट्रॉप, मतलब the boiling point of solution is higher than और may be nearly to that component water, ठीक है, whose boiling point is higher than other component, therefore these azeotropes are called high boiling point azeotropes, ठीक है। तो ये सिंपल है, आज के लिए इतना बहुत है, कल हम, कल से हम पढ़ेंगे कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज। Thank you.